हम सबने यह देखा है कि किशमिश को कुछ सामान्य समय के लिए पानी में रखने पर वह फूल जाता है। क्या आपको यह पता है कि यह कैसे होता है? तो जी हाँ, यह एक ऑस्मोसिस प्रक्रिया है, जिसके कारण आसपास के माध्यम से पानी किशमिश के सेल्स में घुस जाता है, जिससे वो फूल जाते हैं। हम अब इसको डिफाइन कर देते हैं। डिफिनीशन में इस प्रोसेस में एक सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन के थ्रू हायर वाटर कंसंट्रेशन से लोअर वाटर कंसंट्रेशन तक पानी मूव होता है। खास बात यह है कि पानी के मूवमेंट उसमें घुले हुए पदार्थों पर निर्भर करती है। और इसका वास्तव में क्या मतलब है, आइए इसे बेहतर समझने के लिए हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। चलिए हम तीन प्लेट्स या कंटेनर्स ले लेते हैं और हर एक अलग-अलग कंटेनर्स में साल्ट सॉल्यूशन लेते हैं। चलिए हर एक में रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी को ऐड करते हैं। थोड़ी देर में हम स्पष्ट रूप से देखते हैं कि पहले सेट में सेल सिकुड़ गए हैं और दूसरे सेट में सेल बिल्कुल वैसे ही ही हैं, जबकि तीसरे सेट में सेल फूल जाते हैं। ऐसा क्यों हुआ, चलिए हम इसे समझते हैं। तो पहले सेट्स के आसपास पानी की मात्रा कम थी सेल की तुलना में। दूसरे शब्दों में सॉल्यूशन में साल्ट की मात्रा ज़्यादा है और इसलिए यह सॉल्यूशन कंसंट्रेट है। यही कारण है कि वा, वाटर मॉलिक्यूल सेल्स के अंदर से बाहर की ओर चले जाते हैं, क्योंकि सेल के अंदर पानी की कंसंट्रेट ज़्यादा थे, इसलिए सेल सिकुड़ने लगते हैं। इस तरह के सॉल्यूशन को हाइपोटोनिक सॉल्यूशन कहलाते हैं, यानी कि ये सॉल्यूशन हायर साल्ट कंसंट्रेशन के होते हैं। अब दूसरे केस में एक नज़र डाल लेते हैं। यह सेल मेम्ब्रेन के दोनों तरफ साल्ट और पानी का कंसंट्रेशन लेवल सामान्य रहता है, पानी के सेल के अंदर और बाहर। यही कारण था कि पानी के मूवमेंट में बैलेंस था। हम इससे क्या समझते हैं कि इसका मतलब यह है कि पानी का मूवमेंट दोनों डायरेक्शन में सामान्य था, जिसकी वजह से सेल का साइज नहीं बदला, यह वैसा ही रह गया। इस तरह के सॉल्यूशन को आइसोटोनिक सॉल्यूशन कहते हैं।
दो सॉल्यूशन आइसोटोनिक सॉल्यूशन होते हैं जब पानी का कंसंट्रेशन सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के दोनों तरफ समान होता है। अब हम तीसरे सेट्स पर फोकस करते हैं। इस केस में सेल्स एक डाइल्यूट सॉल्यूशन से घिरा हुआ है जिसमें पानी का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, खुली हुई साल्ट कम है और पानी की मात्रा ज़्यादा है, इसलिए पानी के मॉलिक्यूल सेल के अंदर चले जाते हैं और इस वजह से सेल फूल जाते हैं। इस तरह के सॉल्यूशन को हाइपरटोनिक सॉल्यूशन कहते हैं। दूसरे शब्दों में सॉल्यूशन जिस, जिसमें पानी का कंसंट्रेशन ज़्यादा है दूसरे के मुकाबले। इस तरह से उनकी भिन्न भिन्न प्रकार के सॉल्यूशन के बारे में हमने आप आज जाना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.